क्रिकेट के सभी चाहने वालों का हार्दिक स्वागत है दोस्तों। तीसरे T20 महासंग्राम मुकाबले में भारत बनाम ऑस्ट्रेलिया के बीच क्रिकेट 19 GAMEPLAY के माध्यम से प्रारंभ हो चुका है। यहाँ पे सिक्का उछला, टॉस जीता है ऑस्ट्रेलिया टीम ने, खड़ा कर दिया भारतीय टीम के सामने बड़ा स्कोर, पहाड़ जैसा टारगेट, और उस टारगेट को चेज करना होगा भारतीय टीम को। इस वक्त 4.4 ओवर की समाप्ति के पश्चात 132 रन खड़े कर दिए। 5-5 ओवर का इस सुपर फाइव मुकाबला मौसम के कारण आप देख सकते हैं पानी की बूंद में टिमटिमाती हुई नजर आ रही है और मौसम के कारण मात्र 5-5 ओवर का मुकाबला। इस बीच खूबसूरत शॉट डीप विकेट सीमा रेखा के बाहर 4 रन मिलेंगे यहाँ पे। ट्रेविस हेड 15 गेंदे 73 रन, तूफानी पारी खेल चुके हैं इस वक्त। अब देखना होगा दोस्तों क्या यूथ इंडियन क्रिकेट टीम तीसरे T20 मुकाबले में जीत हासिल कर पाएगी। बड़ा मुकाबला अंत तक जरूर देखें। अंतिम गेंद, उसके बाद भारतीय टीम आ जाएगी टारगेट को चेस करने के लिए। 136 रन खड़े कर दिए हैं और अंतिम गेंद, अच्छी गेंद, 137 रन का टारगेट है भारतीय टीम के सामने 5-5 ओवर के शानदार सुपर फाइव मुकाबले में। और दर्शकों से निवेदन दोस्तों, युवा भारतीय टीम का सपोर्ट कीजिए और देखते रहिए इस मुकाबले को अंत तक। आ चुकी है सलामी जोड़ी बल्लेबाजी करने के लिए ट्रेविस हेड और स्टीव स्मिथ not out रहे। 5-5 ओवर के सुपर फाइव महासंग्राम मुकाबले बड़ा टारगेट करके अब आ चुके हैं दोस्तों छाती चौड़ी करके यशस्वी जायसवाल के साथ rituraj का एक बार जेसन वेहरेनड्रॉफ के हाथ में गेंद सौंपी, पहली गेंद लेकर तैयार है जेसन वेहरेनड्रॉफ, सामने करेंगे rituraj का एक बार। 30 गेंद 137 रन जीत के लिए दरकार। पहली गेंद और पहली गेंद पर ही ताबड़तोड़ प्रहार डाउन the ground, दर्शक दीर्घा में गेंद को डिलीवर कर दिया है। अद्वितीय विश्वास ने प्रहार, अद्वितीय विश्वास ने प्रहार, और ऐसा लग रहा है आज गूंज हर तरफ गूंजती हुई नजर आएगी। अद्वितीय विश्वास ने प्रहार दर्शक दीर्घा में डिलीवर कर दिया है गेंद को खूबसूरत अंदाज में। भारत बनाम दोस्तों ऑस्ट्रेलिया के बीच तीसरे T20 cricket महासंग्राम मुकाबले में सभी क्रिकेट के चाहने वालों का हार्दिक स्वागत है। चलिए तैयार फिर से यहाँ पे फिर से तैयार है, एक बार फिर से अच्छी गेंद थी, खूबसूरत शॉट है, डी पॉइंट सीमा रेखा के बाहर, दूसरी गेंद पे भी लाजवाब प्रहार down the ground, deep point सीमा रेखा के बाहर, दूसरी गेंद पर शानदार करारा शॉट खेला यहाँ पे। यशस्वी जायसवाल एशियन गेम्स में गोल्ड मेडल भारतीय टीम को दिलाया है और उसके बाद दोस्तों अब ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ T20 series में दूसरे मुकाबले में शानदार अर्धशतक लगाया था। आज फिर से तूफानी अंदाज में rituraj का एक बार तूफानी अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए 28 गेंदों पर 125 रनों की जरूरत है जीत के लिए। 28 गेंदों पर 125 रन, दूसरी गेंद पर हवाई पर लगातार तीसरा छक्का। आरंभ प्रचंड है, जीत सुनिश्चित होगी। तीसरा T20 महासंग्राम GAMEPLAY मुकाबला भारत बनाम ऑस्ट्रेलिया के बीच चल रहा है। यूथ इंडियन क्रिकेट टीम, युवा भारतीय टीम चुनौती पेश कर चुकी है, दो मुकाबले जीत चुकी है। अब तीसरा और निर्णायक मुकाबला है। आज अगर मुकाबला जीतती है सूर्या एंड कंपनी तो ये T20 श्रृंखला और कंगारुओं के चेहरे पर फिर से निराशा छा जाएगी। कुछ मुकाबले पहले विश्व कप जीती है ऑस्ट्रेलिया टीम और आज लगातार दो मुकाबले हार चुकी। तीसरा मुकाबला शानदार rituraj गायकवाड़ फिर से, और गायकवाड़ चौथे गेंद पर फिर से प्रहार, लाजवाब छक्का। जबरदस्त टाइमिंग है और अद्वितीय विश्वसनीय प्रदर्शन। दर्शकों में खुशी, हर्षोल्लास का माहौल है और हर तरफ दर्शकों में खुशी साफ दिखाई दे रही है। बड़ा टारगेट जो खड़ा किया है ऑस्ट्रेलिया टीम ने, उस टारगेट को चेस करती हुई भारतीय टीम टारगेट को चेस करते हुए इस वक्त तूफानी अंदाज में rituraj गायकवाड़ 4 गेंदों पर 4 छक्के लगा चुके हैं। यशस्वी जायसवाल साथ देने के लिए आए हैं वेरेंड्रॉप और कप्तान इस वक्त दोस्तों बातचीत करते हुए नजर आ रहे हैं। आपस में एक तालमेल की गुंजाइश कमी नजर आ रही फील्डर और गेंदबाज के बीच में। एक आसान सा कैच हो सकता था पिछली गेंद पर। चले तैयार वेरेंड्रॉप पांचवी गेंद लेकर सामने करेंगे rituraj गायकवाड़। इस बार खूबसूरत शॉट, सीधा शॉट मिड ऑफ की दिशा, फील्डर मौजूद, डॉट बॉल आई। बड़ा टारगेट है, टारगेट को चेस करना होगा तो यहाँ पे ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करके दिखानी होगी। बड़ा टारगेट, अंतिम गेंद, 24 रन आ चुके हैं ओवर से। अंतिम गेंद पर भी फिर से खूबसूरत shot down the ground, screen के ऊपर से डग आउट में डिलीवर कर दिया गेंद को। 25 गेंदें, 24 गेंदों पर 107 रनों की जरूरत है जीत के लिए। 24 गेंदें शेष हैं, 107 रनों की आवश्यकता है जीत के लिए और आ चुके हैं स्ट्राइक पर यशस्वी जायसवाल, पिछले मुकाबले के हीरो। और इस वक्त रिचर्डसन करेंगे गेंदबाजी। एक ओवर की समाप्ति के पश्चात 30 रन भारतीय टीम का स्कोर हो चुका है। ट्रेविस हेड ने शानदार अर्धशतक लगाया था, 73 रनों की पारी खेली थी, उसकी बदौलत भारतीय टीम के सामने 5-5 ओवर के सुपर 5 T20 मुकाबले दोस्तों पहाड़ जैसा लक्ष्य खड़ा किया। उस टारगेट को पीछा करते हुए भारतीय टीम एक ओवर की समाप्ति के पश्चात 30 रन। यशस्वी जायसवाल सामने, यशस्वी जायसवाल सामना करेंगे फिर से, यशस्वी जायसवाल सामना करेंगे और पहली गेंद पर एक खूबसूरत शॉट है लॉन्ग ऑफ के ऊपर से डाउन the ground गेंद के लगे पर और 6 के हस्ताक्षर यशस्वी जायसवाल ने कर दिया। महासंग्राम मुकाबला है, महासंग्राम मुकाबला, दर्शकों में खुशी हर्षोल्लास का माहौल है और ऐसा लग रहा है दोस्तों अब रौद्र रूप धारण करके इस वक्त यशस्वी जायसवाल पहली गेंद पर छक्का लगा चुके। 23 गेंद 101 रनों की जरूरत है, 23 गेंद 101 रन की आवश्यकता है, 23 गेंदें शेष है। यशस्वी जायसवाल दूसरा फिर से खूबसूरत शॉट है, इस बार बैकवर्ड पॉइंट सीमा रेखा के बाहर, स्टेडियम के बाहर, दर्शक दीर्घा में। जो मेरे भाई यूट्यूब के माध्यम से इस मुकाबले को देख रहे हैं दोस्तों, तो आप लोगों ने अगर युवा भारतीय टीम का सपोर्ट नहीं किया तो सर्वप्रथम यूथ इंडियन क्रिकेट टीम युवा भारत का सपोर्ट कर दीजिए और जुड़ जाइए हमारे साथ इस मुकाबले में। अंत तक देखिए, मुकाबला बहुत ही जबरदस्त और रोमांचक होने वाला शानदार मुकाबला है। दर्शकों में हर्षोल्लास, खुशी का माहौल साफ दिखाई दे रहा है। चलिए फिलहाल यशस्वी जायसवाल सामना करेंगे, यशस्वी जायसवाल सामना करेंगे इस वक्त ताबड़तोड़ गेंदबाजी का। फिर से पटकी गई गेंद थी, यशस्वी अपर कट किया है, पीछे फील्डर मौजूद और विकेट मिल सकता था यहाँ पे, डायरेक्ट हिट, जी नहीं, सिंगल चुराया आसानी से, आसानी से यहाँ पे सिंगल चुराया। ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करनी होगी, बड़ा टारगेट है। RINKU SINGH को फिर से चुनौती मिल सकती है। 21 गेंदें 94 रन जीत के लिए, 21 गेंदों पर 94 रनों की आवश्यकता है। अब देखना होगा क्या भारतीय टीम यहां से जीत पाएगी। SURYA KUMAR YADAV के साथ अपर कट किया कीपर के ऊपर से, कीपर के ऊपर से सीमा रेखा के बाहर 4 रन मिलेंगे rituraj गायकवाड़ को। लेकिन rituraj गायकवाड़ को एक चीज का विशेष ध्यान देना होगा, यहाँ पे चौकों से मैच मुकाबला जीता नहीं जा सकता है। चौकों से मुकाबला चौके लगाने से मात्र करीब जाया जा सकता है। जीतना अगर है तो लंबे लंबे हिट लगाकर दिखाने होंगे इस मुकाबले में। युवा भारतीय टीम के सामने बड़ी चुनौती पेश कर दी है ऑस्ट्रेलिया टीम ने। 20 गेंदें 90 रनों की आवश्यकता जीत के लिए। 20 गेंदें शेष है, 90 रनों की आवश्यकता है अगर इस मुकाबले में जीत हासिल करनी है तो। बल्लेबाजी कर रहे हैं rituraj गायकवाड़, 34 रन बनाकर 7 गेंदों का सामना किया है और उनका साथ दे रहे हैं यशस्वी जायसवाल। 3 गेंदों पर 13 के स्कोर पर 20 गेंदें 90 रन। बड़ी ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करने की आवश्यकता है। रिचर्डसन 4 गेंदों पर 17 रन खर्च कर चुके हैं। सामने rituraj गायकवाड़। चलिए देखते हैं, पांचवी गेंद लेकर तैयार। 1.4 ओवर की समाप्ति के पश्चात 47 रन भारतीय टीम के स्कोर हो चुका है। फिर से, और इस बार हवाई पार करना चाहते थे, हवा में गेंद और गैप में शानदार 4 रन। अद्वितीय अविश्वसनीय बल्लेबाजी, 2 लगातार चौके लगाकर यहाँ पे rituraj गायकवाड़ रन गति को निरंतर आगे बढ़ाने का प्रयास करते हुए, अगर ऐसे ही बल्लेबाजी करते रहेंगे तो जरूर भारतीय टीम जीत के करीब पहुंच जाएगी। 8 गेंदें 38 रन, rituraj गायकवाड़ जबरदस्त बल्लेबाजी, अच्छा SHORT फिर से पॉइंट सीमा रेखा के बाहर, दर्शक दीर्घा में डगआउट में डिलीवर कर दिया 6 रनों के लिए। छक्के का बौछार, एक और शानदार प्रदर्शन यहाँ पे कर दिया। अद्वितीय अविश्वसनीय बल्लेबाजी, दर्शकों में खुशी है, हर्षोल्लास का माहौल है और ऐसा लग रहा है दोस्तों गुवाहाटी के मैदान पर फिर से भारतीय टीम जीत के साथ तीसरे T20 मुकाबले में जीत के साथ परचम लहरा देगी। और अगर इस वक्त जो मुकाबले में बल्लेबाजी चल रही है, rituraj गायकवाड़ 44 के स्कोर पर फिलहाल यशस्वी जायसवाल सामना करेंगे, यशस्वी जायसवाल सामना करेंगे। बिना किसी विकेट के नुकसान पर 137 रन का पहाड़ जैसा टारगेट खड़ा किया भारतीय टीम के सामने। और क्या खूबसूरत SHORT, अपर कट किया, क्या कलात्मक बल्लेबाजी, फील्डर मौजूद थे, दर्शक बन के रह जाएंगे। चौका तो बटोरा यहाँ पे, 6 रन मिले हैं शानदार अंदाज में। Yashasvi Jaiswal on the fire, तूफानी बल्लेबाजी करके दिखा रहे हैं इस वक्त इस मुकाबले में। तारीफ करनी होगी दोस्तों यशस्वी जायसवाल rituraj गायकवाड़ की। खूबसूरत SHORT, 17 गेंदे 74 रन, बड़ा टारगेट अभी भी चेस करना है। 17 गेंदे 74 रन, यशस्वी जायसवाल सामने है। यशस्वी जायसवाल अच्छा SHORT, अपर कट किया है, एक कलात्मक क्लासिक बल्लेबाजी।
क्लासिक बल्लेबाजी करते हुए। और आप सभी लोग यूट्यूब के माध्यम से दोस्तों इस मुकाबले को देख रहे हैं तो युवा भारतीय टीम के सपोर्ट में लाइक जरूर कर दीजिए। अगर आप लोगों ने अभी तक इस मुकाबले को लाइक नहीं किया तो बिना सोचे समझे बिना किसी देरी के लाइक कर दीजिए मुकाबले को। महासंग्राम मुकाबला चल रहा है। चलिए 2.2 ओवर की समाप्ति के पश्चात 69 रन भारतीय टीम के स्कोर हो चुका है और शानदार बल्लेबाजी करते हुए फिर से खूबसूरत शॉट, क्लासिक शॉट है, पीछे फील्डर मौजूद है, एक सिंगल मिलेगा आसानी से, सिंगल चुराया है। 15 गेंदें 67 रन, एक असंभव सा टारगेट संभव करके दिखाया है युवा भारतीय टीम ने। अब यहां से उम्मीदें बरकरार लग रही हैं कि जीत हासिल की जा सकती है अगर आप लोगों का सपोर्ट रहेगा, करोड़ों भारतीय दर्शकों का सपोर्ट रहेगा दोस्तों। और आज ये महासंग्राम मुकाबला भारत बनाम ऑस्ट्रेलिया के बीच तीसरा T20 महासंग्राम गेम प्ले मुकाबला चलता हुआ। नाथन कुल्टरनाइल को गेंदबाजी के लिए नेथन कुल्टरनाइल गेंदबाजी करने आएंगे। कुल्टरनाइल शानदार गेंदबाजी करते हैं और बड़ी चुनौती रहेगी। अब 3 गेंदें शेष रह गई हैं, 15 गेंदें 67 रनों की आवश्यकता है। सामने rituraj गायकवाड़ 44 के स्कोर पर, 44 के स्कोर पर rituraj गायकवाड़ सामना करेंगे नाथन कुल्टरनाइल की गेंदबाजी का। और स्टंप पे गेंद थी, बाल बाल बच्चे बल्लेबाज, डॉट बॉल, दबाव दिखाई दे रहा है साफ। 67 रनों की आवश्यकता जीत के लिए और इस दबाव के सामने भारतीय टीम बड़ी मुसीबतों के बीच नजर आ रही है। हवाई पार कर दिया rituraj गायकवाड़ ने छक्के के साथ। आरंभ प्रचंड है, जीत सुनिश्चित है। छक्के के साथ अपना अर्धशतक पूरा कर दिया 135 मीटर दूर। rituraj गायकवाड़ एक क्लासिक बल्लेबाज मिला है युवा भारतीय टीम को। VIRATKOHLI की तरह क्लासिक बल्लेबाजी करके दिखाते हैं, लेकिन तुलना VIRATKOHLI से करना अभी उचित नहीं होगा। चलिए अंतिम गेंद से 61 रनों की आवश्यकता, अंतिम गेंद पर देखना होगा क्या करेंगे। प्रहार प्रकट किया है, शानदार टाइमिंग, बैकवर्ड पॉइंट सीमा रेखा के बाहर, दर्शक दीर्घा में 6 रन। क्लासिक बल्लेबाजी, 12 गेंदे 56 रन rituraj गायकवाड़। सारे रिकॉर्ड ध्वस्त कर दिया आज rituraj गायकवाड़ ने इस मुकाबले में। अगर दोस्तों आप लोगों ने इस मुकाबले को अभी तक लाइक नहीं किया है तो बेझिझक बिना किसी देरी के लाइक कर दीजिए। 12 गेंदे 55 रन सामने रहेंगे यशस्वी जायसवाल, 26 रन बनाकर बल्लेबाजी कर रहे हैं इस वक्त। 26 रन बनाकर दोस्तों बल्लेबाजी कर रहे हैं इस वक्त इस मुकाबले में। अब तारीफ करनी होगी, यहां से मुकाबला फंस चुका है, पूरी तरीके से मुकाबला फंस चुका है। यहां से अब चुनौती पेश करनी होगी, चुनौती पेश करनी होगी इस मुकाबले में। यहां से भारतीय टीम यशस्वी जायसवाल 6 गेंदों पर 26 रन बनाकर खेल रहे हैं, rituraj गायकवाड़ 12 गेंदों पर 56 रन। और इस वक्त ऐसी ही कुछ ताबड़तोड़ बल्लेबाजी की आवश्यकता है। 12 गेंदों पर 55 रनों की आवश्यकता है जीत के लिए। 82 रन भारतीय टीम 3 ओवर की समाप्ति के पश्चात हो चुका है दोस्तों। 5-5 ओवर का सुपर 5 मुकाबला चल रहा है भारत बनाम ऑस्ट्रेलिया की तीसरा T20 game पे मुकाबला। चलिए सामना करेंगे फिर से, करेंगे फिर से यशस्वी जायसवाल 26 के स्कोर पर। एंड्रू टाई गेंदबाज, एंड्रयू टाई की गेंद अच्छी थी, हवाई पार करना चाहते थे, हवा में गेंद दौड़ पड़े यहाँ पे सिंगल के लिए, आसानी से दूसरे रन के लिए भाग पड़े और डायरेक्ट हिट और रन आउट हो चुके यशस्वी जायसवाल। खराब निर्णय, दूसरा रन लेने का, रन गति को बढ़ाने के विचार में अपना विकेट यहाँ पे गवा बैठे हैं और जाना पड़ेगा डगआउट के बाहर। भारतीय टीम के ऊपर संकट के बादल अब यहाँ से साफ दिखाई दे रहे हैं और ऐसा लग रहा है यहाँ पे काफी दूर रह गए बल्लेबाज। आने वाले बल्लेबाजों के बारे में बात की जाए दोस्तों, यहाँ से रन गति जिस अंदाज से यहाँ पे आवश्यक है उस अंदाज से RINKU SINGH को आना चाहिए। सबसे बड़े फिनिशर नजर आ रहे हैं, लेकिन इस वक्त SURYA KUMAR YADAV 262 के स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी करते हैं, कप्तान है इस श्रृंखला में, आए हैं बल्लेबाजी करने के लिए। और देखना होगा दोस्तों, मुकाबला रोचक हो चुका है। 11 गेंदे 54 रन, 11 गेंदे 54 रन, सामने सूर्या मौजूद है। यशस्वी जायसवाल आउट हो चुके हैं। 11 गेंदों पर 54 रनों की आवश्यकता है। 83 पर एक भारतीय टीम। 3.1 ओवर की समाप्ति के पश्चात 5-5 ओवर का शानदार मुकाबला चल रहा है। एंड्रयू टाई के हाथ में गेंद तैयार, एंड्रयू टाई तैयार हैं गेंदबाजी करने के लिए, सामना करेंगे SURYA KUMAR YADAV. और एंड्रयू टाई की गेंद थी, SURYA KUMAR YADAV खराब शॉट और सफलता मिल चुकी लगातार। ओहो, मुकाबला पूरी तरीके से फंस चुका है यहाँ, अब मुकाबला फंस चुका है। लगातार 2 विकेट भारतीय टीम की, लगातार 2 विकेट और दबाव में नजर आएगी अब हर प्रति गेंद यहां से छक्के की दरकार भारतीय टीम को जीत के लिए। और आने वाले बल्लेबाज RINKU SINGH, अलीगढ़ का शेर, एक बार फिर से इनके कंधों पे बड़ी जिम्मेदारी सौंप दी है भारतीय टीम ने। 10 गेंदे 54 रनों की आवश्यकता जीत के लिए। 10 गेंदे 54 रन, हर गेंद पर छक्के की दरकार है। और सामने युवा नौजवान इस वक्त पहली गेंद हवाई पार तो कर दिया। इस वक्त rituraj गायकवाड़ स्ट्राइक पर थे, पॉइंट सीमा रेखा के बाहर, दर्शक दीर्घा में 6 रन। एक और खूबसूरत छक्का यहाँ पे लगा के दिखाया rituraj गायकवाड़ ने। शानदार बल्लेबाजी इस वक्त rituraj गायकवाड़ के द्वारा की जा रही है इस मुकाबले में। अगर आप लोगों ने दोस्तों अभी तक इस मुकाबले को लाइक नहीं किया तो प्लीज लाइक कर दीजिए। चैनल पर अगर आप नए हैं, पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर कर दीजिए। यहाँ से मुकाबला महासंग्राम होने वाला, महासंग्राम मुकाबला है। rituraj गायकवाड़ 13 गेंदे 62 रन, ताबड़तोड़ बल्लेबाजी। 9 गेंदों पर 48 रनों की आवश्यकता जीत के लिए। 9 गेंदें शेष हैं, 48 रनों की आवश्यकता है भारतीय टीम को इस मुकाबले में विजय श्री हासिल करने के लिए। आरंभ प्रचंड हुआ है, जीत सुनिश्चित होगी। 5 मुकाबलों की श्रृंखला 5-0 से विजयश्री होगी भारतीय टीम। फिलहाल सामना करेंगे rituraj गायकवाड़। 9 गेंदे 48 रन, बड़ी जिम्मेदारी है आज इनके सामने, बड़ी जिम्मेदारी। और एक और हवाई पार कर दिया है। डाउन the ground गेंद के लगे पर 6 के हस्ताक्षर rituraj के बल्ले से। rituraj उभरता हुआ एक नया सितारा, चमकता हुआ बल्लेबाज, क्लासिक बल्लेबाजी, प्रॉपर बल्लेबाज इस वक्त और शानदार अंदाज में। आज पिछले मुकाबले में कुछ धीमी बल्लेबाजी करके दिखाई थी, आलोचनाएं कुछ हो रही थी, लेकिन आज लोग कह रहे थे कि स्वार्थी है इस rituraj, लेकिन इस मुकाबले में सारे उन आलोचनाओं को ध्वस्त कर दिया है और ऋचा ने जो आलोचना की थी उनको भी ध्वस्त कर दिया इस मुकाबले में। 8 गेंदे 42 रनों की दरकार जीत के लिए। 8 गेंदे 42 रन, सामने rituraj 14 गेंदों पर 68 रन बना चुके हैं rituraj गायकवाड़। 95 पर लॉस ऑफ 2 विकेट भारतीय टीम। 8 गेंदे 42 रन जीत के लिए दरकार और लगातार 2 विकेट जो गिर चुके हैं पहली 2 गेंदों पर। दबाव में भारतीय टीम। SURYA KUMAR YADAV आज आए थे, कुछ खास कारनामा नहीं कर पाए आज। कप्तानी पारी की अपेक्षा थी, लेकिन दुर्भाग्यपूर्ण वजह से एंड्रू टाई की यॉर्कर डिलीवरी का दोस्तों शिकार हो चुके हैं और राइट आर्म मीडियम गेंदबाज इस वक्त अपनी चतुर चालाक गेंदबाजी से बल्लेबाजों को फंसा चुका है। rituraj गायकवाड़ सामने, 8 गेंदे 42 रन, 8 गेंदे 42 रन भारतीय टीम को जीत के लिए दरकार। सामने rituraj गायकवाड़ फिर से हवाई पार किया है, डाउन the ground long off सीमा रेखा के बाहर एक और खूबसूरत छक्का यहाँ पे। मुकाबले में वापसी, अभी भी जान है मुकाबले में। युवा नौजवान खिलाड़ी भारतीय टीम की तरफ से इस वक्त अपना 100% देते हुए नजर आ रहे हैं। rituraj गायकवाड़ ने काफी ज्यादा प्रभावित किया आज के इस मुकाबले, बहुत ज्यादा प्रभावित किया है दोस्तों rituraj गायकवाड़ ने आज के इस मुकाबले में। शानदार मुकाबला चल रहा है। 7 गेंदे 36 रन, 7 गेंदे 36 रन और अगले ओवर में स्ट्राइक पर रहेंगे RINKU SINGH. कहीं से कहीं तक गुंजाइश भी नहीं है दोस्तों कि सिंगल लिया जाए इस मुकाबले में, सिंगल की कोई गुंजाइश नहीं है, लगातार छक्कों की दरकार है। rituraj गायकवाड़ ने अपना काम बखूबी निभाया है। 15 गेंदों पर 74 रन बना चुके हैं, 15 गेंदों पर 74 रन बना चुके हैं rituraj गायकवाड़। सामना करेंगे अंतिम गेंद का और ये निर्णायक गेंद हो सकती है। 7 गेंदें 36 रन, रोमांचक मुकाबला। चले अंतिम गेंद लेकर तैयार, अंतिम गेंद लेकर तैयार, सामना करेंगे rituraj गायकवाड़। एंड्रू टाई, अंतिम गेंद, अंतिम गेंद, और का डिलीवरी गेंद थी, खूबसूरत शॉट है, खूबसूरत टाइमिंग और यहाँ पे ड्रेसिंग रूम के निचले हिस्से में गेंद टकराई, छक्के के साथ ओवर की समाप्ति हो चुकी है। मार्कस स्टोनिस आए अंतिम ओवर लेकर, अंतिम ओवर लेकर आए मार्कस स्टोनिस। सामने रहेंगे Rinku Singh, the Rinku the sixer king. ROHITSHARMA के बाद नया एक और सिक्सर किंग मिल चुका है भारतीय टीम को। आ चुके हैं RINKU SINGH. इस वक्त अब 6 गेंदों पर 30 रनों की आवश्यकता है इस मुकाबले में जीत ले। 6 गेंदें शेष हैं, 30 रनों की आवश्यकता है। मार्कस स्टोनिस के हाथ में गेंद है। मार्कस स्टोनिस बहुत चतुर चालाक गेंदबाज, अनुभव की इनकी कमी नहीं इनके पास। अब देखना होगा यहां से क्या रोचक कहानी बनने वाली है दोस्तों। लाइक जरूर कर दीजिए।
युवा भारतीय टीम के सपोर्ट में। चलिए सामना करेंगे RINKU SINGH. अंतिम ओवर है, 6 गेंदों पर 30 रनों की आवश्यकता है। केकेआर वाला मुकाबला आज दोहराना होगा RINKU SINGH को। केकेआर वाला मुकाबला दोहराना होगा। पहली गेंद डीप मिड विकेट के ऊपर से छक्का लगा दिया है अद्वितीय विश्वसनीय प्रहार, जो केकेआर की तरफ से खेलते हुए अंतिम ओवर में 28 रन बनाए थे, 6 छक्के लगाए थे, 5 छक्के लगाए थे, माफ कीजिए। वही कारनामा आज RINKU SINGH को फिर से दोहराना होगा ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ तीसरे T20 game play मुकाबले में। पहली गेंद पर छक्का लगा दिया RINKU SINGH ने, पहली गेंद पर छक्का लगा दिया यहाँ पे RINKU SINGH ने, शानदार प्रहार किया है और तारीफ करनी होगी रिंकू की। अलीगढ़ का युवा नौजवान बल्लेबाज पैसों के अभाव के कारण क्रिकेट बार बार बीच में छोड़ना पड़ा, लेकिन मां ने दिया साथ और नौकरी छोड़कर क्रिकेट का पकड़ा हाथ और आज भारतीय टीम का कर रहा है दोस्तों इस वक्त प्रतिनिधित्व। जबरदस्त खिलाड़ी, जानदार खिलाड़ी RINKU SINGH लगातार अपने प्रदर्शन से चयनकर्ताओं को प्रभावित करते हुए नजर आए हैं। 5 गेंदें 24 रन। दर्शकों से निवेदन दोस्तों, RINKU SINGH के सपोर्ट में लाइक जरूर कर दीजिए वीडियो को। फिर से RINKU SINGH एक और खूबसूरत शॉट, इस बार एक्स्ट्रा कवर सीमा रेखा के बाहर, दर्शक दीर्घा में 6 रन। क्या खूब बल्लेबाजी, क्या खूब बल्लेबाजी करके दिखा रहे हैं RINKU SINGH इस मुकाबले में। हर तरफ RINKU SINGH के नाम की गूंज गूंज रही है और ऐसा लग रहा है रीप्ले में और भी खूबसूरत। हर जगह क्लासिक बल्लेबाजी, ऐसा नहीं है ताबड़तोड़ प्रदर्शन करके दिखाते हैं, क्लासिक बल्लेबाजी है, क्लासिक शॉट RINKU SINGH के बल्ले से दिखाई देते हैं और हर जगह फील्ड के मद्देनजर रखते हुए फील्ड के अनुसार बल्लेबाजी करके दिखाते हैं। 4 गेंदे 18 रन, 4 गेंदे 18 रन। अभी भी मुकाबला खत्म नहीं हुआ है। RINKU SINGH ऐसा खिलाड़ी है जो इस कारनामे को करके दिखा सकता है। 2 गेंदों पर 12 रन बना चुके हैं और rituraj गायकवाड़ 16 गेंदों पर 80 रनों की पारी खेली है। 119 पर 2, 119 पर 2 है भारतीय टीम। रिंकू के ऊपर दारोमदार। 4 गेंदें 18 रन, मार्कस स्टोनिस गेंदबाज। अब देखना होगा रिंकू क्या कारनामा करके दिखाएंगे। फिर से फुलटॉस गेंद थी RINKU SINGH, इस बार संपर्क उतना अच्छा नहीं है, फिर भी गेंद जाएगी सीधी डगआउट में 6 रनों के लिए। अब ताबड़तोड़ बल्लेबाजी, क्लासिक बल्लेबाजी, हर जगह दिशा और दशा को मद्देनजर रखते योजनाबद्ध तरीके से RINKU SINGH प्रदर्शन करके दिखा रहे हैं और सारे रिकॉर्ड आज RINKU SINGH ने फिर से ध्वस्त कर दिए हैं। पारी को दोहरा दिया है। जो बल्लेबाजी 5 छक्के लगाकर शोहरत हासिल की थी केकेआर की तरफ से खेलते हुए, उसी शोहरत को आज फिर से दोहरा दिया है RINKU SINGH ने। उसी शोहरत को आज फिर से दोहरा दिया है RINKU SINGH ने। 3 गेंदे 12 रन, 3 गेंदे 12 रन, RINKU SINGH मौजूद हैं। चले मार्कस स्टोनिस परेशान निराश नजर आ रहे हैं। तो ऑस्ट्रेलिया खेमे में संकट के बादल और फिर से फुलटॉस गेंद थी RINKU Singh deep mid wicket सीमा रेखा के बाहर। एक और खूबसूरत 6 रन, गेंद के लगे पर 6 के हस्ताक्षर रिंकू the sixer king के बल्ले से।
हिटमैन ROHITSHARMA काफी खुश नजर आ रहे होंगे। भारतीय टीम को एक दूसरा सिक्सर किंग मिल चुका है। इस वक्त कड़ी चुनौती जो पेश की थी ऑस्ट्रेलिया टीम ने, उस चुनौती को दोस्तों यहाँ पे स्वीकार किया है। अब 2 गेंदे 6 रन, 2 गेंदे 6 रन। दोस्तों आप लोगों से एक अंतिम निवेदन करना चाहता हूं, अगर आप लोगों ने दोस्तों आपके अपने यूट्यूब चैनल Majedar Sports को अभी तक लाइक नहीं किया है दोस्तों लाइक कर दीजिए, वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। बहुत ही जबरदस्त मुकाबला होने वाला है, जबरदस्त मुकाबला है। अंतिम 2 गेंदें शेष हैं और यहाँ पे जीत के लिए 6 रन की दरकार। सामने RINKU SINGH मौजूद, 4 गेंदों पर 24 रन बना चुके Rinku. Rinku the sixer king, Rinku the sixer king. और एक गेंद लाजवाब थी, हवाई पार तो किया है, देखना होगा दूरी कितनी तय की है। जी हाँ, छक्के के साथ, छक्के के साथ RINKU SINGH ने इस महासंग्राम मुकाबले में अपनी भुजाओं का बल दिखाते हुए जीत भारतीय टीम के नाम कर दिया। रिप्ले में देखिए क्या खूबसूरत बल्लेबाजी है, क्लासिक बल्लेबाजी, और लगातार 5 छक्के लगाकर RINKU SINGH ने मुकाबले में भारतीय टीम को जीत यहां पे दिला दी। दर्शकों में हर्षोल्लास, खुशी का माहौल है और रिंकू 3 विकेट से भारतीय टीम ने मुकाबला जीत लिया है दोस्तों। तो जाते जाते वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करते। चलिए मिलते हैं अगले मुकाबले में, जब तक आप लोगों से विदा चाहता हूं। जय हिंद, जय भारत।